गाइस इस वीडियो का टॉपिक है आईफोन 11 का बीजमाई टेस्ट आईफोन 11 2023 में है बीजमाई के लिए वर्थ है या फिर नहीं है आप लोग वीडियो एंड तक का देखते रहें को तो पता चल जाएगा यह iOS 16.2 वर्जन पे अपडेटेड है और यह 128 GPL वेरियंट है इसमें आपको दिखाते हैं कि बीजमाई कैसा चलता है आईफोन 11 में एपल की तरफ से A13 बाइनिक चिप आता है विद 4-Core GPU यह GPU जो है यह गेमिंग परफॉमेंस को एंहांस करता है और इससे पहले iPhone XS और XS Max में भी 4-Core GPU आता है पर उसमें जो प्रोसेसर है तो A12 है तो इसमें A13 के वाज़े से ग्राफिक्स भी एंहांस होते है और साथ में जो फोर्क और GPU वो तो एंहांस करता ही है बागी इसमें बैटरी हेल्थ प्रेजन टाइम पर 87% है इसके बाद डाइरेक्ट स्टार्ट करते हैं BGMI iPhone 11 में और देखते हैं कितने ग्राफिक्स तका सपोर्ट रहता है और फिसके बाद एक आप लोग को एरेंगल के टेस्ट दिखाते है iPhone 11 में BGMI में जो maximum ग्राफिक्स हैं Smoothless Extreme, Balance पर भी और HD और HDR सारे पर एक्स्ट्रीम है बस जो Ultra HD option है इसमें आपको Ultra HD option देखने के मिलेगा बागी HDR तक का Maximum Extreme option देखने के मिल जाता है अब शुरू करते है रेंगल के टेस्ट आप लोग को गर इसका ओरीजिनल टेस्ट देखना हूं तो जो वीडियो क्वालिटी सेटिंग रहती उसको आप लोग 60 fps सेट करके फिर वीडियो को देखिएगा तो आप लोग को स्मूधने समझ में आएगी मैं iPhone X में regular खेलता हूं मेरे को iPhone X से काफी बेटर इसमें गेमिंग लगती है एपल बले जैसे खुद कहते हैं कि हम हर प्रोसेसर साथ गेमिंग को और हर चीज को एन्हांस करते हैं तो A13 में काफी बढ़िया गेमिंग पर्फॉर्मेंस है बहुत स्मूध गेम रहता है बहले बैक बलास है हीट होता थोड़ बहुत बढ़ फिर भी जो गेम ऑप्टिमाइजेशन है काफी बढ़िया है आइफोन 11 बहले ही 2019 का मोबाइल है बढ़ इसमें जो पर्फॉर्मेंस जो स्मूधनेस गेम में रहती है वो शायद आज के एंड्रोइड भी न दे पहे है मैं रेगुलर्ली आइफोन X में खेलता हूँ उसमें OLED डिस्प्ले है और इसमें जो आइफोन 11 में डिस्प्ले है वो LCD डिस्प्ले है थोड़ा बहुत कलर्स का डिफरेंस समझ में आता है बहुत ही ना के बराबर आएगा पर यह है कि आपको कोई उसमें भी दिक्कत नहीं होगी सिमलर ही लगेगा अगर बिल्कुल दिहान से देखें तो थोड़ा हलका फुल का कलर वेरिशन लगेगा आपको बाकी सब सेम है और परफॉर्मेंस की बात करें तो परफॉर्मेंस तो आईफोन एक से काफी बढ़िया है क्योंकि प्रोसेसर आईफोन एकस में एएवन इसमें एए थर्टीन है तो उसाब से आप्टिमाजेशन बहुत बढ़िया है अब थोड़ी बात करते ही हीटिंग की आईफोन एकस के बात सारे में पीछे बैग ग्लास आता है तो आईफोन 11 में भी जब ज़्यादा गेम आप लोग खेर लेंगे तो थोड़ा बैग ग्लास हीट होएगा उसके इसे गेम भी थोड़ा बहुत लाग होने लगता है बट अभी जैसे ठंडी का मौसम चला है तो ठंडी का मौसम में आपको बिल्कुल भी कोई प्रॉब्लम नहीं होनी है आपको लाग फील नहीं होगा इस मैच में मैं इवेंट वाले सरकल के अंदर जम करा हूँ जहाप पर खूब ज़्यादा बंदे आते हैं तो यहां पर मेरे को बिल्कुल भी लाग फील नहीं हो रहा है थोड़ी दे आप लोग गेम खेटेंगे तो इसमें थोड़ा बहुत बाग ग्लास हीट हो जाएगा पर फिर भी आप लोग को लाग की कोई भी शिकायत नहीं होगी बिल्कुल भी लाग नहीं होगा आप लोग को गेम फुल स्मूज चलेगा बहुत से लोग सोचते हैं कि सेकेंड एंड आइफोन अगर खरीद लेंगे तो उसमें थोड़ा परफॉर्मेंस कम रहेगी ऐसा नहीं अप लोग अगर सकेंड आइफोन भी खरीदेंगे बस यह है कि स्टूर अच्छिए होने चाहिए बैटरी हल्थ 90 फे 90 से थोड़ा उपा नीचे मिल जाएगी बाकि कुछ आईफोन ठीक था कंडिशन में भी मिल जाएगे जो जिसमें बैटरी हल्थ आपकी 80-90% के बीच में होगी वो आपको 23,000 के आसपास तक का मिल जाएगे बट उसमें ये भी कोई दिक्कत नहीं कि पर्फ फिर भी बढ़िया रहती है बस ही है फोन की कंडिशन अच्छी होनी चाहिए सही से मेंटेन होना चाहिए तो फोन भी बढ़िया चल जाएगा अब ये जो फोन है ये करीब तेड़ दो साल हो चुका है बट फिर भी पर्फॉमेंस उसकी सेम वैसी है जैसी नय मोबाइल में देता तो वो पर्फॉमेंस और मुझको कोई पर्फॉमेंस में डिग्रेडेशन अभी भी नहीं लगती है बाकि अगर आप लोग को कोई भी मोबाइल से कोई भी रिलेटेड डाउट है तो आप लोग कमेंट सेक्शन पूछिए मैं रिप्लाइ कर दूँगा